हर साल जो है वो चुनौतियों से भरा होता है तो खुशियों से भी भरा होता है। ऐसे में ही 2021 खत्म कर कर अब हम 2022 में जाने वाले हैं। आइए हमारे साथ बनारस के ज्योतिषाचार्य हैं, आइए उनसे जानते हैं कि 2022 कैसा रहेगा, लोगों के राशि में कितनी सफलता होगी, कितनी मायूसी होगी और कोरोना का प्रहार जो है 2022 में किस तरीके से रहेगा। तो वहीं हम मिशन 2022 विधानसभा चुनाव को भी नहीं भूल सकते हैं। आइए जानते हैं गुरुजी से कि किस तरह का 2022 का माहौल रहेगा। गुरु जी, आपका स्वागत है Prabhasakshi में, आप अपना परिचय दें।
आचार्य ऋषि द्विवेदी काशी।
जी, 2022 जो है वो किस तरह का रहेगा, लोगों के राशि में किस तरह के उतार चढ़ाव रहेंगे, आप उसके लिए।
जी देखें 2022 जो है अपने आप में खगोलीय दृष्टि से, आकाशमंडलीय दृष्टि से बड़ा ही बेहद खास रहने वाला है। कारण क्या है कि 2022 में जो अप्रैल का मास होगा, अप्रैल के मास में Rahu Ketu का राशि परिवर्तन, बृहस्पति का राशि परिवर्तन एवं Shani का राशि परिवर्तन, ये चार चार बड़ी घटनाएँ जो है आकाश मंडल खगोल खगोल मंडल में घटेंगी, जिसका प्रभाव निश्चित रूप में धरतीवासियों पर आम जनमानस में विश्व स्तर पर पड़ेगा। तो अगर हम बात करें तो देखें तो पहले बात तो जब Shani जो है राशि परिवर्तन करेगा, मकर से कुंभ में जाएगा, तो जिन लोगों पे Shani के ढैया और साढ़े साती चल रही है उनमें जो है चेंजिंग आएगी। सब मिला के यह कह सकते हैं कि धनु राशि वालों को Shani Shani की साढ़े साती से मुक्ति मिलेगी, तो मीन राशि वालों को Shani की साढ़े साती चढ़ेगी। तो वहीं मिथुन एवं तुला राशि वालों को Shani के ढैया मुक्ति मुक्ति मिलेगी, तो वही कर्क एवं वृश्चिक राशि वालों पे Shani के ढैया का प्रभाव बढ़ेगा। तो सब हालांकि यह जो Shani का जो राशि परिवर्तन है बारह जुलाई तक ही है, उनतीस अप्रैल से बारह जुलाई तक ही है। फिर बारह जुलाई को Shani फिर वक्री होकर मकर में आ जाएंगे, तो मकर में आ जाने में फिर यथावत स्थिति जो जो बनी थी ग्रहों की वह बनी रहेगी। और फिर 2023 में हमेशा के लिए जो है Shani के साढ़े सातवीं ढैया से मिथुन, तुला और धनु वाले मुक्त हो जाएंगे। तो वही मीन राशि वाले और कर्क वृश्चिक राशि वाले पर जो है Shani का ढैया चढ़ जाएगी। अगर हम बात करें 2022 की, तो खगोलीय दृष्टि से तो देखा जाए तो इस वर्ष चार ग्रहण पड़ेंगे। चार ग्रहणों में भी दो सूर्य ग्रहण होंगे, दो चंद्र ग्रहण होंगे, जिसमें एक सूर्य ग्रहण एवं एक चंद्र ग्रहण भारत में दृश्य होगा, जो भारत जो वर्ष के उत्तरार्ध में अर्थात अक्टूबर नवंबर में सूर्य ग्रहण एवं चंद्र ग्रहण दोनों दिखेंगे। तो वही अगर मांगलिक मांगलिक कार्यों की दृष्टि से देखा जाए तो 2022 में जो है प्रचुर मात्रा में जो है लग्न मुहूर्त मिलेंगे। वही अगर कृषि, चूँकि भारत कृषि प्रधान देश है, कृषि के लिए विशेष होता है, तो अगर देखें तो ग्रहों की दृष्टि से कृषि के लिए भी यह वर्ष बड़ा ही उत्तम होने वाला है। रबी खरीफ की फसलें जो है शानदार होंगी, उत्तम होंगी और जो है किसान संतुष्ट रहेंगे। तो वही लेकिन अगर खगोलीय दृष्टि से देखेंगे तो यह वर्ष जो है प्राकृतिक आपदाओं का वर्ष रहेगा, जिसमें भूकंप इत्यादि बड़े बड़े भूकंप, सुनामी इत्यादि आने की आशंका बनी रहेगी। तो वहीं भारत विश्व पटल पर बड़े युद्ध के होने की भी आशंका रहेगी। तो इसके साथ ही अगर देखेंगे तो जो है जो है जो भी जो चलो कोरोना चल रहा है, कोरोना में भी थोड़ा बहुत मतलब जो कोरोना का जो स्थिति पहले रहा है 2000 कोविड नाइन्टीन जो 19 में आया, जो जो गति रही उसकी धीमे धीमे गतियाँ धीरे धीरे होती कम जा रही हैं, तो 2022 में जो है इसकी गति बहुत धीमी पड़ जाएगी, कमज़ोर पड़ जाएगी। हालांकि अभी जो ये कोरोना का जो प्रभाव जो ओमिक्रॉन रूप में आ रहा है, यह जो है चूँकि हमारे यहाँ धर्मशास्त्र में पंद्रह दिन का पखवाड़ा जो है संवत संवत बीस सौ अठहत्तर में पड़ा था, जिसके प्रभाव के चलते यह ओमिक्रॉन आ रहा है, लेकिन मार्च तक रहेगा इसका प्रभाव। मार्च के बाद जो है इसकी स्थितियाँ धीरे धीरे कमजोर पड़ती जाएंगी, ढीली पड़ती जाएंगी और धीरे धीरे जो है ये समाप्त हो जाएगा।
सर, सर बात करें कोरोना की तो 2020 में और 2021 में कोरोना का कहर जो है काफ़ी लोगों को परेशान करके रखा, और बात करें जो थर्ड वेव की बात हो रही है तो उस पर क्या कहना, आपने कोरोना की जन्म कुंडली भी बनाई है तो उस तरीके से देखा जाए तो थर्ड वेव कितना विकराल रूप लेगा 2022 में, जो है कितना उसका खतरा होगा लोगों को?
जी देखें, बिल्कुल मैंने कोरोना कुंडली जो है शुरू में ही बना के मैंने कोरोना प्रेडिक्शन किया था और उस हिसाब से जो है कोरोना का जो है आप लोग आप लोगों ने देखा कि उसी हिसाब से कोरोना का जो है उतार चढ़ाव रहा है। तो मैंने इस, इस इसके बारे में पहले पूर्व में ही बताया था, इसका प्रभाव आप लोग देख रहे हैं। तो निश्चित तौर पे भी जो है मार्च के अभी मार्च तक इसका प्रभाव जो है अपने चरम पर जाएगा और इसको जो है बढ़ता चला जाएगा, लेकिन उसके बाद धीमे धीमे इसकी स्थिति कमज़ोर पड़ती जाएगी। आप देखे होंगे कि अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा के बाद ओमिक्रॉन आया है, तो इसके कई वेव्स आ चुके, जिन वेवों में से आप देखिए उत्तरोत्तर धीमे धीमे, हालांकि इसके पहले जो दूसरी लहर इंडिया में आई थी, जो है आई थी, वो बहुत मतलब देश में बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाई थी, बहुत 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 बड़े पैमाने पर जनधन की हानि हुई थी। उस हिसाब वैसा तो चूंकि कोरोना कुंडली में उस हिसाब का वेव तो नहीं रहा, ओमिक्रॉन आया जरूर है, लेकिन वह जो एक तीव्रता रही है वह तीव्रता में कमी आ गई है। तो निश्चित रूप से धीमे धीमे करते करते यह ये इसका प्रसार तो तेजी से होगा, फैलेगा तो तेजी से, लेकिन मरने वालों की संख्या बहुत कम होगी।
चुनावी राजनीति में कि कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में चुनावी सरगर्मी देखने को मिल रही है, तो 2022 किस तरीके का होगा पार्टियों के लिए, किसकी जीत होगी, किसकी हार होगी, क्या लगता है? उनकी जन्म कुंडली आपने किस तरीके से?
जी देखें, अगर हम बात करते हैं राजनीति का, तो जो अप्रैल मास में जो ये चार ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, Shani, बृहस्पति, Rahu, Ketu, तो देखेंगे तो जो Rahu को कुर्सी का द्योतक माना गया है, Ketu को अस्थिरता का द्योतक माना गया है, Shani को जनतंत्र का कारक माना गया है, बृहस्पति को धर्म एवं अध्यात्म एवं प्रभुत्व का कारक माना गया है। ये जो चारे ग्रह, जो चारे बड़े जो गोचर में चारे चार जो बड़े ग्रह जो का राशि परिवर्तन होगा, ये अपने आप में बेहद खास होगा राजनीति की दृष्टि से। चूंकि उत्तर प्रदेश कुंडली का जो योग चल रहा है, सूर्य की दशा चल रही है, सूर्य की दशा में Rahu Rahu अर्थात सब मिला जुला के हम ये कह सकते हैं कि जो उत्तर प्रदेश कुंडली जो बनी हुई है उसमें Rahu का प्रभाव है, Rahu विशेष रूप में Rahu Rahu का उस पर विशेष प्रभाव है, जिसके चलते यह हम कह सकते हैं कि इस बार की जो सरकार बनने जा रही है या जो सरकार बनेगी उस सरकार में थोड़ा सा ऊपर नीचे देखने को मिलेगा। यह हम कह सकते हैं कि यह जो बहुमत की सरकार बनने के आसार तो नहीं दिख रहे हैं, लेकिन जो भी सरकार बनेगी वह पाँच साल पूर्ण नहीं कर पाएगी। ऐसा योग, चूंकि Rahu जब भी अगर प्रभावी होता है तो अस्थिरता को पैदा करने वाला होता है। इस वर्ष जो है Rahu अस्थिरता को पैदा करने वाला होगा, तो जिसके चलते अस्थिरता उत्पन्न होगा। तो वही इस देखेंगे कि जो है इस वर्ष जो है राजनेताओं एवं नौकरशाहों में भी वैचारिक मतभेद उत्पन्न होगा। तो ये सब तमाम चीज़ें देखने की देखने को 2022 में मिलेंगी।
सर, कहीं ना कहीं दो सालों से लोग जो है बहुत अलग-अलग परिस्थितियों से जूझ रहे थे, कोरोना ही जो कि बहुत ही विकराल रूप लिया था देश में, तो क्या लगता है 2022 किस तरह का होगा? लोगों को राहत लेने की, लोगों को थोड़ा सुकून लेने की ज़रूरत है, किस तरह का होगा?
ये देखें, अभी तो कोरोना में मैंने पहले ही बताया कि देखिए अभी यह वर्ष जो है खगोलीय घटना के लिए विशेष होने वाला है। और आप, आप इस बात को सब भली भांति समझ रहे होंगे कि खगोल मंडल में जो भी घटनाएं दुर्घटनाएं होती हैं उसका पूरा प्रभाव धरतीवासियों पर पड़ता है। तो निश्चित रूप में जो अप्रैल में जो ये बड़ी-बड़ी जो राशि परिवर्तन और जो होंगे उसका प्रभाव धरतीवासियों पर पड़ेगा। कुछ पॉजिटिव रूप में देखने को मिलेगा तो कुछ निगेटिव रूप में देखने को मिलेगा। तो निगेटिव रूप में जो है प्राकृतिक आपदा, सुनामी, भूकंप और जो है युद्ध जैसी स्थितियाँ उत्पन्न होंगी। तो एक चीज़ और ये भी है कि हो सकता है कि जब Rahu जब संक्रमित होता है, Rahu जब बदलता है तो उस समय कुछ नए विषाणु भी आने के प्रभाव होता है। तो हो सकता है कि ओमिक्रॉन को, मतलब ये जो कोरोना है इसको छोड़ के कोई और एक नई बीमारी उत्पन्न हो जाए या कोई एक नई बीमारी और आ जाए जिसके चलते फिर से एक बार जो है विश्व पीड़ित हो जाए, वो अलग ही बात है। लेकिन इस ढंग का जो अप्रैल में जो ग्रहों की चाल बनेगी वह ग्रहों की चाल यही कह रही है कि इस, इस वर्ष जो है रबी खरीफ की फसल अच्छी होगी और प्राकृतिक आपदाएं आने के आसार हैं, युद्ध, युद्ध के आसार हैं, राजनीतिक अस्थिरता रहेगी। ये सब तमाम चीज़ें देखने के लिए 2022 में मिलेंगी।
तो ये थे बनारस के ज्योतिषाचार्य ऋषि द्विवेदी जी, जिन्होंने बताया कि 2022 कितना लाभकारी होगा और कितना हानिकारक। राजनीतिक दृष्टिकोण में उन्होंने बताया कि किस तरीके से अप्रैल महीने में राजनीतिक उठापटक देखने को मिलेगा। वहीं कोविड की बात आई तो उन्होंने कहा कि पिछले सालों के हिसाब से उतना विकराल रूप नहीं होगा। थर्ड वेव जो है वो कहीं ना कहीं मौतों की संख्या कम देखने को मिलेगी। कृषि के कृषि उद्योग में उन्होंने बताया कि किसानों को बहुत फायदा होने वाला है। 2022 उनके लिए बहुत ही अच्छा साल रहेगा। Prabhasakshi से आरती पांडे, बनारस।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।